तो फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि आपके mobile hack हो चुका है या फिर आपको जानना है कि कैसे hack होता है और आपको मोबाइल को कोई कंट्रोल तो नहीं कर रहा है, तो ये सारे सवाल के जवाब आपको इस वीडियो पे मिल जाएगा। इसीलिए आपको इस वीडियो को पूरा जरूर देखना होगा, हर एक स्टेप इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए एक स्टेप भी मिस मत करना। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, पहले आपको जो चीज़ चेक करना है आपको मोबाइल पे, जब आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं और इंस्टॉल करने के बाद उसी एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देता है, तब आपको लगता होगा कि उस एप्लीकेशन की पूरा डेटा, कनेक्शन सब कुछ आपके मोबाइल से चला गया होगा। लेकिन हकीकत में उस एप्लीकेशन की कनेक्शन हमारे मोबाइल पे रह जाते हैं और उस एप्लीकेशन की कंपनी चाहे तो हमारे मोबाइल को कंट्रोल भी कर सकता है और नज़र भी रख सकता है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, उस कनेक्शन को पूरा डिटेल में निकालना है। जितना भी कंट्रोल उस एप्लीकेशन की हमारे मोबाइल पर रहते हैं उसे पूरा रिमूव करना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपके मोबाइल के सेटिंग में चला जाना है। तो मैं सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको देखना है गूगल कहाँ पर है, तो स्क्रॉल करके देखिए गूगल आपको मिल जाएगा। यहाँ पर गूगल के ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो उसे आपको क्लिक कर देना है। तो गूगल ऑप्शन ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा ऑल सर्विस, तो ऑल सर्विस पे आपको जाना है। तो जैसे आप ऑल सर्विस पे आ जाएंगे, यहाँ पर आपको नीचे थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके आपको यहाँ पर एक सेटिंग दिखाई देगा जिसका नाम है सेटिंग फॉर गूगल ऐप। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओपन होने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई देता है कनेक्टेड ऐप, जिसे आपको ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जितना एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल किया था आपके मोबाइल पे, और इंस्टॉल करने के बाद आप जब अनइंस्टॉल कर देते हैं एप्लीकेशन को, अनइंस्टॉल करने के बाद भी देखिए मेरा जितना भी एप्लीकेशन अनइंस्टॉल किया है मैंने, सब एप्लीकेशन की कनेक्शन अभी भी मेरे मोबाइल पे है। तो इसे रिमूव करने के लिए आपको क्या करना होगा, जस्ट उसी एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है और करने के बाद नीचे आपको दिखाई देगा delete all connection that you have with Karim, ऐसा कोई एप्लीकेशन की नाम होगा। तो ये जो मेरा एप्लीकेशन है उसका नाम है करीम, तो जस्ट उसको क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर आपको कंफर्म का बटन दिखाई देगा, जस्ट कंफर्म बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे वैसे ही मेरा मोबाइल से उस एप्लीकेशन की पूरा डेटा, कनेक्शन, कंट्रोल जो भी था सब रिमूव हो चुका है। तो ऐसे करके आपके मोबाइल पे जितना भी अनइंस्टॉल ऐप की कनेक्शन है उसे रिमूव कर दीजिए। तो इसके बाद आपको जान लेना है कि आपके मोबाइल की जितना भी ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी किसी और डिवाइस पे एक्टिवेट तो नहीं है। अगर एक्टिवेट होगा तो उस डिवाइस से आपकी जो मोबाइल है कंट्रोल कर सकता है। हो सकता है कि किसी hacker के पास आपकी ईमेल आईडी किसी डिवाइस पे एक्टिवेट करके रखा हो, तो उसे चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा, सेटिंग पे आपको आ जाना है। जैसे कि सेटिंग पे मैं हूँ ऑलरेडी, तो यहाँ पर आपको गूगल पे फिर से जाना है। तो गूगल ओपन होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो मेल आईडी है यहाँ पर दिखाई देगा और इसके नीचे आपको दिखाई देगा मैनेज योर गूगल अकाउंट, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देख लेना है सिक्योरिटी कहाँ पर है, तो सिक्योरिटी पे आपको क्लिक कर देना है। और सिक्योरिटी जैसे ओपन होता है थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करिए, स्क्रॉल करके आप नीचे देख सकते हैं योर डिवाइस, तो ये आपको ओपन कर लेना है। तो जैसे ओपन हुआ देख सकते हैं आप मेरा जो डिवाइस है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मेरा जो ईमेल आईडी है जितना भी डिवाइस पे एक्टिवेट है वो सारा डिवाइस यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर मेरा जो डिवाइस दिखाई दे रहा है, पहला है मोबाइल, दूसरा है लैपटॉप कंप्यूटर, तो ये दोनों मेरा ही डिवाइस, लेकिन नीचे जो एक डिवाइस दिखाई दे रहा है ये मेरा नहीं है, तो इसे मैं चाहता हूँ कि इसे रिमूव करना, और इसे रिमूव करना बहुत जरूरी है। और आपको पता चलना चाहिए कि आपके ईमेल आईडी किसी दूसरे डिवाइस पे एक्टिवेट तो नहीं है। तो यहाँ पर आपको अगर दूसरा कोई डिवाइस एक्टिवेट दिखाई देगा तो उसे आपको रिमूव करना चाहिए।
इसलिए आपको क्या करना है, उसके ऊपर क्लिक कर देना चाहिए। और ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा साइन आउट की ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद साइन आउट ऑन लिनक्स, यहाँ पर आपको दिखाई देगा साइन आउट, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना चाहिए। तो जैसे ही आप बटन को क्लिक करते हैं उसी टाइम पे आपको दिखाई देगा कि आपके ईमेल आईडी के साथ जो भी अननोन डिवाइस एक्टिवेट था वो साइन आउट हो चुका है। तो अभी बात करते हैं कि हम लोगों को जरूरत पड़ने पर हमें प्ले स्टोर से बहुत सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल करना जरूरी पड़ जाता है, तो इसलिए हम लोग प्ले स्टोर पे जाकर हम कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं। लेकिन इंस्टॉल करने के बाद क्या आपको लगता है कि वो एप्लीकेशन सेफ है आपके मोबाइल के लिए? तो उसे जानने के लिए आपको क्या करना है, आपके मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो जैसे कि देख सकते हैं मेरा प्ले स्टोर यहाँ पर है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे प्ले स्टोर ओपन होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर आपकी ईमेल आईडी की लोगो दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। और ओपन होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं प्ले प्रोटेक्ट के एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो उस प्ले प्रोटेक्ट पर आपको क्लिक कर देना है। और प्ले प्रोटेक्ट जैसे ओपन होता है, ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको दिखा देगा turn on play protect scanning. तो इसे क्या होता है, जो भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल किया है आपके मोबाइल पे वो सारा एप्लीकेशन को स्कैन करता है और स्कैन करने के बाद उस एप्लीकेशन में कोई हार्मफुल कोई वायरस या फिर मैलवेयर कुछ है कि नहीं, ये स्कैन करके आपको बता देगा और उसके बाद आप उस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसे टर्न ऑन कर देंगे। तो टर्न ऑन करने के बाद ही आप देख सकते हैं ये स्कैनिंग चालू कर दिया है और यहाँ पर देख सकते हैं मेरा मोबाइल पे नो हार्मफुल एप्लीकेशन फाउंड। तो ऐसा करके हमारे मोबाइल के जितना भी एप्लीकेशन है उसे सेफ रख सकते हैं। और इसके बाद आपको ये भी जानना है कि आपकी मोबाइल की वॉइस, डेटा, एसएमएस किसी के पास फॉरवर्ड तो नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो उसे बंद कैसे करें? तो उसे बंद करने के लिए भी मैं बताऊंगा कैसे बंद करना है। तो उससे पहले हम लोग चेक करेंगे कि हम हमारा कॉल, डेटा और एसएमएस कहीं एक्टिवेट तो नहीं हो रहा है, इसे कैसे चेक करेंगे। तो इसके लिए आपको आपके मोबाइल के कॉल डायलर को ओपन कर लेना है और कॉल डायलर को ओपन करने के बाद आपको एक कोड एंटर करना है, जो कोड है star hash six seven hash. और ये एंटर करने के बाद कॉल बटन को प्रेस कर दीजिए। तो जैसे आप प्रेस करेंगे यहाँ पर आपको दिखाई देगा कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसमें आपको voice, data, fax, SMS, sync जो भी है यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर आपका कॉल फॉरवर्डिंग हो रहा है यहाँ पर किसी नंबर दिखाई देगा, अगर नहीं हो रहा है तो यहाँ पर आपको नॉट फॉरवर्डेड दिखाई देगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो कॉल फॉरवर्ड है कोई भी फॉरवर्डिंग नहीं हो रहा है। और अगर आपके मोबाइल पे किसी नंबर दिखाई दे रहा है इसका मतलब आपका कॉल फॉरवर्डिंग हो रहा है, तो उसे डीएक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, पहले इसको क्लोज कर देता है, एक कोड आपको एंटर करना होगा, जो कोड है हैश जीरो जीरो टू हैश। इसके बाद फिर से आपको कॉल बटन को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल फॉरवर्डिंग सर्विस is disable. इसके बाद आपकी जितना भी कॉल फॉरवर्डिंग हो रहा था या फिर डाटा सर्विस जो भी फॉरवर्डिंग हो रहा था उसे डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा और आप आपके मोबाइल को सेफ रख सकते हैं। और इसके बाद आपको लगता है कि आपके मोबाइल फिर भी hack हुआ है या फिर hack हो चुका है, तो इसे सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपके मोबाइल को फुल फॉर्मेट करना होगा, जिसे कहते हैं हार्ड रीसेट। हार्ड रीसेट करने के बाद आपके मोबाइल के जितना भी ईमेल आईडी है उसके सब पासवर्ड को चेंज कर देना है आपको। और चेंज करने के बाद आपके मोबाइल पे कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल मत कीजिए। अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिए ताकि आपके मोबाइल सेफ रहे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो पूरा देखने के बाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अगर आप इस चैनल पर नए आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बाय बाय।